तो गाइज देशी एग्रो में आपका स्वागत है आज हम रिव्यू करने वाले हैं धान थ्रेसर का क्योंकि अगला सीजन अब धान कटने के बाद धान मडाई का होगा तो इसके लिए एक पैदर आप्शन यह हो सकता है अब इस वीडियो को लाज तक देखें मैं इसका रिव तो 30-60 HP केटेगरी का ट्रेक्टर चला सकता है बिल्कुल आराम से हाई इसके ड्रम में देखते हैं यहां आप देख सकते हैं इसमें कोई ब्लेड यूज नहीं किया गया है इसमें नॉर्मल लोहे की पट्टियां यूज की गई हैं कट करके और यहां उपर आप देख सकते ह एक राउंड ब्लेड जैसा स्ट्रक्चर बनाया गया है इसमें दो फ्राइविल्स लगे हुई है और एंगल के सपोर्ट के लिए अंदर प्लेड स्टाले हुए हैं यहां देखे इसमें निसे जाली लगे हुई है मैं एक बार इसका अंदर से आपको व्यू दिखा देता परन निकाले के लिए यहां जहीं और केसी ही तो देकिए हुए ना दीया हुआ है. यह कुए मां दें आपके आपके और यहां देख सकते हैं भूसा निकालने के लिए एक जाहा श्ली अगया है और ऑसि लिया हुआ है चले आपके और देक्शलान के लिए Earn fazendo यहां आप नीचे देख पा रहे हैं यहां जालियां लगे हुई हैं दान को साफ करके आगे के तरफ फेकने के लिए जहां से हम दान को निकालेंगे यहां से उसकी सफाई हो जाएगी दान जरने के तरू जब साफ हो जाएगा तो यह फाइनल दाना निकालने के लिए हम यहां बहाएंगे और यहां से फाइनली जो दाना होगा साफ होगा यहां से बाहर आजाएगा यह वह पॉइंट है यहां आप देखिए यह पुल्या लगी हुई है भरने के लिए फ्राइविल इसको ऑपरेट करती है और इसके बगल में आप देख सकते हैं इस तरीके से यह कवर किया हुगा है ताकि इससे कोई प्रॉब्लम ना हो जीगो आप देख सकते हैं यह फैन लगा हुआ है जो गर्दे कुडा आने में मदद करता है आप देख सकते हैं कॉप्शन और दिया हुआ है यह रहा और जैसे कुछ शिकंकर्ड बगारा यासी कोई भी चीज़े इसके अंदर आते हैं तो यह इसको साप करके साइट से बाहर कर देता है इसके वैसे आपको दाना एकदम फ्रेश मिलता है यह उप्सन उसके लिए बना है फिर मशीन अपना काम करती है मड़ाई सुरू हो जाती है इसका प्राइज एक लाग पचितर हजार से एक लाग पचासी हजार के बीच में है इसमें आपको दो कलव आप्शन मिलता है एक वाइट रेड है और एक रेड वित यलो है अगर आप इस मशीन को लेना चाहते है हैं तो आप सराइमीर में विवेक भाई साब की दुकान है उस पर आप संपर कर सकते हैं मैं अड्रेस उनको आड कर देता हूं आप संपर कर सकते हैं उनसे कर सकते हौं उनसे लाई संपर कर सकते हैं पर आप सकते हैं में वाई हैं तो आप सकते हैं